तो दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा किस तरह आप अपने मुबाइल को रिबॉर्ट में कर सकते हैं दोस्तो आपने बहुत ज़्यादा मुवीज में देखा होगा जस्त वो बात करते हैं अपने मुबाइल से आपका पूरा मुबाइल कंट्रोल होगा वो किस तरह करना है वो वीडियो में मैं बताऊंगा लेकिन वीडियो में आगे बड़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूँ अगर आप मेरे इस प्लाइन पर पहली दफा उतरे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बैल का इकन को लाजमी दबाना इसका बैनिफिट यह होगा जब भी मैं न्यू वीडियो अप्लोड करूँगा तो नोटिकेशन मिल जाएगा आप उस वीडियो को जल से जल देख पाएंगे क्यूंकि हम इस फ्लाइन पर बेस्ट और अप्लीकेशन टिप और ट्रिक्स लाते रएएं इस वीडियो में लाइक तरगी सामने नहीं दे रहा आप यार आप लाइक करते हैं यह वीडियो को लाइक करो लाइक करो तो विडाउट वेस्टिंग अफ टाइम वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों किस तरह आप अपने मुबाइल को कनवर्ट कर सकते हैं एक रबोट में इसके लिए आपको एक एप्लिकेशन की जुरुत पड़ेगी इस एप्लिकेशन का नेम क्या है इस एप्लिकेशन को डाउनलोड कहां से करना है वो वीडियो के एंड में बताऊंगा सबसे पहले आपने इस एप्लिकेशन को ओपन कर लेना है application को open करने के बाद आपने permission दे देनी है permission देने के बाद आपने allow करना है उसके बाद आपने next करना है next के बाद फिर next करना है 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 और finish कर देना है finish करने के बाद simply आपने क्या करना है अगर ये permission off है तो आपने इदर से permission को on कर देना है उसके बाद आपने back आ जाना है back आने के बाद आपके सामने इस किसम का pop-up शो हो जाएगा जैसे के आपको नजर आ रहा है उसके बाद आपने क्या करना है उसके बाद आपने इस pop-up पे click करना है तो आपने इधर कहना open whatsapp या जो आपके mobile की screen पे जो number आ रहे होंगे उसमें से कोई number बोलना है तब भी आपकी open हो जाएगी या अपने उस application का name लेना है जैसे के whatsapp पे आपने कहना open whatsapp तो आपकी whatsapp open हो जाएगी अब मैं ये करके क्यों नहीं दिखा रहा है क्योंकि मैं screen record कर रहा हूँ तो ये application वर्क नहीं करेगी मैंने screenshot में थोड़ा से आपको दिखाने की कोशिश किया इस तरह आप अपने mobile को convert कर सकते हैं एक remote में और easily अपनी voice से पूरे mobile को control कर सकते हैं तो अब बात रही आपने इस application को download कहां से करना है इस application का नेम है voice access और इस application को description से easily जाके download कर लो उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर ये वीडियो पसंद आई वीडियो को like करो इस चैनल को subscribe करो bell के icon को लाजमी दबाओ comment box मुझे comment करके लाजमी बताना वीडियो कैसी लगी मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई